Social causes of ODD. So when we talked about the social causes of oppositional defiant disorder, we need to be see that in which social structure the child is living. ठीक है, और किस तरह का सोशल स्ट्रक्चर होता है जो कि एक चाइल्ड को लीड करता है towards the oppositional defiant disorder. इसमें सबसे पहली चीज़ जो है जो हम डिस्कस करेंगे दैट इज़ द पॉवर्टी। ठीक है, रिसर्चर्स एग्जिबिट करती हैं कि ऐसे बच्चे जिनका पेरेंट्स जो हैं उनकी इनकम जो है वो लो हो, ठीक है, और उनकी जो एजुकेशन है वो जो है वो लो हो, ठीक है, पेरेंटल एजुकेशन और पेरेंटल इनकम जो है वो कम हो, वो बच्चे जो हैं आमतौर पर ओडीडी का प्रॉब्लम जो है वो रिफ्लेक्ट करते हैं। इसके साथ साथ एक चीज़ और जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, चूँकि इनकी लो इनकम होती है दैट्स वाई इनका जो नेबरहुड है वहाँ पर भी ज़्यादातर लो सोशो इकनॉमिक स्टेटस के लोग जो हैं वो मौजूद होते हैं। इसलिए एक चीज़ ये भी कही जाती है कि जो मीडिएटिंग फैक्टर है नेबरहुड, वो एक बहुत बड़ा फैक्टर बन जाता है ओडीडी के सिम्टम्स को मैनिफेस्ट करने में। क्यों? क्योंकि नेबरहुड में हो सकता है कुछ ऐसे बच्चे हों या कुछ ऐसे एडल्ट हों जो इस किस्म की एक्टिविटीज़ में जो कि कंडक्ट प्रॉब्लम से रिलेटेड हैं और वो एग्जिबिट करें, जिससे बच्चा जो है वो ऑब्ज़र्व कर रहा हो और माइट बी वो उसको लर्न कर ले। ठीक है, तो इस किस्म की जो चीज़ें हैं वो बच्चे के अंदर ओडीडी के फ़ीचर्स को डेवलप करने की एक रीज़न बन सकती हैं। इसके साथ एक बात की जाती है लैक ऑफ स्ट्रक्चर की। जब हम लैक ऑफ स्ट्रक्चर की बात करते हैं इन रेफरेंस टू ओडीडी, तो बेसिकली हम इस चीज़ की बात कर रहे हैं कि जो पेरेंट्स हैं उनका जो घर में डिसिप्लिन मेंटेन करने का तरीका है वो उसमें लैकिंग है। अब वो लैकिंग किस किस्म की है कि उन्होंने रूल्स जो हैं वो बॉयज़ के लिए और गर्ल्स के लिए डिफरेंट बनाए हुए हैं, यानी बहुत सी चीज़ों की परमिशन जो है वो बॉयज़ को करने की है लेकिन गर्ल्स को करने की नहीं है। तो ये जो इनकंसिस्टेंट किस्म का स्ट्रक्चर होता है फैमिलीज़ के अंदर, जिस तरह बहुत दफ़ा पेरेंट्स जो हैं वो अगर एक लड़का है और वो एग्रेसिवली बिहेव कर रहा है या वो शाउट कर रहा है तो उसे मना नहीं किया जाता। आप अपने कल्चर में भी देखें, क्यों? Because they feel that it is something very manly, लेकिन उनको ये पता नहीं चल रहा होता कि ये इस तरह ये बिहेवियर जो है वो उसको लर्न कर लेगा। इसके अगेंस्ट अगर आप देखें तो अगर लड़की जो है या बच्ची जो है अगर वो ऊंची आवाज़ में बोले तो पेरेंट्स जो हैं वो उसको स्नब करते हैं बिकॉज ऑफ द जेंडर, कि वो लड़की है और उसको इस तरह नहीं बोलना चाहिए कि it is something which is like a characteristics of a male gender. तो ये जो uh, uh, होता है discrepancy in the training of both gender, ये सर्टन टाइम कोज करता है ओडीडी को, क्योंकि बच्चा uh, जो ख़ासतौर पे बॉयज़ हैं वो लर्न कर लेते हैं कि दे कैन एक्ट एग्रेसिवली। इसी तरह बात हम करते हैं पीयर रिजेक्शन की।
एक ऐसा बच्चा जो कि एग्रेसिव है तो सर्टन टाइम पीयर्स जो हैं वो उसको रिजेक्ट कर देते हैं, या एक ऐसा बच्चा जिसकी दोस्ती ऐसे बच्चों के साथ है जो कि डेफिएंट बिहेवियर एक्सिबिट कर रहे हैं, तो इन दोनों सिचुएशन में जो उसका बिहेवियर है वो ज़्यादा एग्रेसिव हो जाएगा और उसकी वजह से चूँकि उसको पावर चाहिए होगी, चूँकि उसको इस चीज़ की ख्वाहिश होगी कि people will acknowledge him और हर, और वो आ, किसी भी तरह बच्चों को दूसरे बच्चों से रिजेक्शन की जगह एक्सेप्टेंस लेना चाहेगा, जिसकी वजह से वो इस किस्म का बिहेवियर जो है वो एग्जिबिट करेगा जिससे वो पावरफुल लगे। दैट्स वाई कि सर्टन टाइम बच्चों का बिहेवियर जो है वो एग्रेसिव हो जाता है। इसी तरह कम्युनिटी वायलेंस, जैसा अभी हमने नेबरहुड की बात की थी कि अगर ऐसा नेबरहुड है जहाँ पे बच्चे या बड़ी उम्र के लड़के इस तरह का बिहेवियर एग्जिबिट कर रहे हैं कि जिससे लर्न कर सकता है बच्चा, तो देयर आर मोर लाइकली कि वो बच्चा जो है वो ओडीडी के फीचर्स एग्जिबिट करेगा। इसी तरह अगर ऐसे नेबरहुड में रह रही हैं जहाँ पे क्रिमिनल एक्टिविटीज़ हो रही हैं या जहाँ पे ड्रग्स बहुत ईजीली मिल रही हैं, तो इट इज़ मोर लाइकली कि बच्चा जो है वो इस किस्म की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो सकता है और ओडीडी की तरफ जो है उसका आपको जाता हुआ वो नज़र आएगा। तो दीज़ आर दोज फीचर्स जो कि सोशल फैक्टर्स होते हैं और जो कि कंट्रीब्यूट कर सकते हैं for the development of the ODD. Thank you.